हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में, जहां हम बात करते हैं electronics की। तो आज हम PN junction चालू करने वाले हैं और ये PN junction इतना इम्पॉर्टेंट है कि मतलब ये समझ लो कि पूरे electronics के एप्लीकेशंस का बेसिस है। मतलब जितने भी एप्लीकेशंस आगे देखेंगे ना हम electronics में, वो सब में PN junction तो रहेगा ही। तो ये टॉपिक प्लीज अच्छे से समझिएगा, because ये नहीं समझा ना तो फिर electronics में कुछ नहीं समझेगा। तो इसलिए ये वीडियो अंत तक देखिए ताकि आपको एक एक चीज PN junction की समझ में आए। और खैर ये एक वीडियो में तो खत्म होने वाली चीज है नहीं, तो इस पे मैं सीरीज ऑफ वीडियोस बनाऊंगा। बट स्टार्ट करते हैं यहीं पे कि हमने प्रीवियसली क्या देखा है, ये एक एन टाइप सेमीकंडक्टर और पी टाइप सेमीकंडक्टर क्या होता है। तो एन टाइप में मेजॉरिटी चार्ज कैरियर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिसको हम एन से डिनोट करते हैं, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स होल्स होते हैं। सिमिलरली पी टाइप में मेजॉरिटी होल्स होता है और माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन्स होता है। बट इनकी जो ये जो है ये चार्ज कैरियर्स हैं, मतलब चार्ज कैरी करेंगे, चार्ज कैरियर्स हैं ये। बट इनकी जो चार्ज डेंसिटी होती है, मतलब ओवरऑल जो चार्ज होता है वो न्यूट्रल होता है, वो मतलब जीरो होता है। मतलब ऐसा नहीं है कि आप खुले में कोई एन टाइप सेमीकंडक्टर रख दो तो उसके अंदर कोई चार्ज हो जाएगा, चार्ज उत्पन्न हो जाएगा, ऐसा नहीं है। बस उनके पास चार्ज कैरियर्स हैं, जब उनको हम वोल्टेज या कुछ पोटेंशियल अप्लाई करेंगे तो ये दौड़ना भागना चालू कर देंगे। बट एक्चुअली में वो दोनों सेमीकंडक्टर जो है एन टाइप पी टाइप और इवन इंट्रिंसिक वाला भी, वो सब जो कोई भी सेमीकंडक्टर एक न्यूट्रल होता है, ठीक है, चार्ज फ्री होता है। अब fermi level हमने डिफाइन किया था एन टाइप में, ये क्या होता है, जो कंडक्शन बैंड का जो लोअर लेवल है ईसी, उससे थोड़ा नीचे होता है। कितना नीचे होता है, K T L N N C by N. तो अब यहाँ पे हमने वो फॉर्मूला देखा था ईसी प्लस और ये एन बाई एन सी, मतलब ये निगेटिव हो जाता था ये पूरा टर्म। सिमिलरली आप यहाँ भी ये क्या है, वैलेंस जो बैंड है उससे थोड़ा सा ऊपर है, बट यहाँ पे फॉर्मूले में हम क्या कर सकते हैं, यहाँ माइनस लिख सकते हैं और ये पी बाई एन भी लिख सकते हैं ताकि ये पूरा टर्म निगेटिव हो जाए, तो निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। बट मुझे ये फॉर्म पसंद है because ये हमें मुझे क्लियर पिक्चर देता है कि ईसी से कुछ कम है या ये ईवी से थोड़ा ऊपर है, तो इसलिए मैं ये फॉर्मूला याद करता हूँ, आप कोई भी चूज कर सकते हो। तो फाइनली अब क्या करेंगे हम, ये जब एन टाइप और पी टाइप एक साथ आते हैं तो क्या होता है वो देखते हैं। तो PN junction बनाते कैसे हैं ये हम देखते हैं। तो PN junction हम कैसे बनाते हैं कि सपोज कोई भी एक सबस्ट्रेट लेते हैं, सब सबस्ट्रेट मतलब वो एकदम बेस होता है उस मटेरियल का। तो suppose generally P type substrate लेते हैं, एन टाइप भी ले सकते हैं but generally P type substrate ही लेते हैं। तो ये पी टाइप है, इतना बड़ा मैं नहीं लिख सकता हूँ because इसमें मुझे अंदर कुछ और भी ड्रॉ करना है। तो सपोज ये पी टाइप है, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे एन टाइप को डिफ्यूज करते हैं। तो सपोज ये एन टाइप है, और यहाँ पे इस ये जो एरिया है उसको हमने एन बना दिया है, ठीक है। तो ये हमने डिफ्यूज किया है। तो ये इसके तीन तीन तरह से हम कर सकते हैं। पहला होता है, मतलब पहला नहीं, मतलब आप समझो कि तीन तरीके हैं ये करने के। एक होता है डिफ्यूजन, दूसरा होता है आयन इम्प्लांटेशन और तीसरा होता है एपिटेक्सियल ग्रोथ। तो ये जो तीनों तरीके, इन तीनों तरीकों से हम क्या कर सकते हैं, ये पी टाइप में एन टाइप हम डोप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो डिफ्यूजन है वो काफी हाई टेम्परेचर होता है, मतलब आप क्या करते हो, वो पी टाइप मटेरियल लेते हो, उसमें एन टाइप वाला ऊपर रख देते हो और फिर बहुत ही हाई टेम्परेचर पे उसको गर्म करते हो, तो ये डिफ्यूज हो जाता है, अंदर चला जाता है, इसके जो एटम्स हैं वो अंदर चले जाते हैं। दूसरा आयन आयन इम्प्लांटेशन है, उसमें क्या है, बहुत हाई स्पीड एटम्स जो है बॉम्बार्ड करते हो पी टाइप पे, ये इस इस तरह से, तो ये एन एन वाला अंदर चला जाता है पी टाइप के। और एपिटेक्सियल ग्रोथ क्या है, ये इसमें क्या करते हैं, ये सपोज एक पी टाइप है और यहाँ पे एक एन टाइप अलग से हम ग्रो करते हैं, ठीक है। ये पी टाइप और एन टाइप अलग से हम ग्रो करते हैं यहाँ पे ऊपर में, तो एपिटेक्सियल ग्रोथ। तो ये जो डिफ्यूजन और आयन इम्प्लांटेशन है ना, ये जनरली ग्रेडेड देता है, ग्रेडेड जंक्शन देता है। ग्रेडेड जंक्शन मतलब इसका कंसंट्रेशन जो है इलेक्ट्रॉन्स और होल का, वो थ्रू आउट जो जंक्शन सेम नहीं रहता है, अलग अलग जगह पे अलग अलग रहता है। मतलब जैसे जैसे आप जंक्शन के पास जाओगे वैसे वैसे क्या हो, कंसंट्रेशन कम होते जाएगा। बट ये जो है ये एकदम ही एकदम अब्रप्ट जंक्शन अगर चाहिए तो आपको एपिटेक्सियल ग्रोथ करना पड़ेगा। ओके, तो ये बस एकदम थोड़ी इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ, ये थोड़ी हाई लेवल चीजें हैं, बस आता था तो बता दिया। बट खैर ये एक्चुअली वीएलएसआई की चीजें हैं, डिफ्यूजन और ये सब मतलब फैब्रिकेशन की चीजें हैं। जब आप हम वीएलएसआई कभी चालू करेंगे, एक दो तीन चार पता नहीं कब चालू करेंगे, तब ये हम अच्छे से पढ़ेंगे क्या क्या प्रोसीजर है फैब्रिकेशन के, आ, कैसे हम फैब्रिकेट करते हैं electronics डिवाइसेस को, जनरली मॉसफेट्स को, क्योंकि मॉसफेट्स ही सबसे यूज में आता है। अब खैर बैक टू द पॉइंट, ये PN junction है और यहाँ पे हमको क्या करना है, अब इसको कुछ काम लेना है यहाँ से, तो यहाँ पे हमको क्या लगाना पड़ेगा, लीड्स। तो यहाँ पे मैं लीड्स लगाऊंगा मेटेलिक कुछ, और ये यहाँ पे ऐसे ये मेटल है, तो अब इसको मैं यूज कर सकता हूं एज अ PN junction. तो ये जो है, जो इतना एरिया है मैं बस इसी को अभी ड्रॉ करूंगा, ठीक है। तो इतना जो एरिया है वो क्या हो जाएगा, ये पी टाइप और ये एन टाइप, और यहाँ पे कुछ मेटल्स होंगे मतलब कॉन्टैक्ट, और ये, तो ये हमारा बन गया PN junction. ओके, तो PN junction बनता है तो क्या होता है, अब हम ये देखते हैं, इसका फिजिक्स समझते हैं। तो सपोज ये एक PN junction है, तो पी साइड पे क्या होगा, बहुत सारे होल्स होंगे। तो ये सपोज पी है और ये एन है, तो यहाँ पे ढेर सारे होल्स होंगे, ठीक है। ये suppose holes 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 ऐसे ढेर सारे होंगे, ठीक है। और एन टाइप में क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉन्स इस तरह से होंगे। तो अब ये क्या मेजॉरिटी चार्ज कैरियर शो किया। अब माइनॉरिटी चार्ज कैरियर कैसे शो करेंगे, ये देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे थोड़े बहुत इलेक्ट्रॉन्स भी तो होंगे, ऐसे दो तीन, ठीक है, बहुत कम होंगे। माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स कितने होते हैं, ten to the power ten, majority ten to the power seventeen eighteen या फिफ्टीन, जितने से भी आप कर सको। तो यहाँ पे अब क्या होगा, यहाँ पे सिमिलरली होल्स होगा माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स, ऐसे थोड़ा बहुत डिनोट किया। अब क्या होगा, अब यहाँ पे कंसंट्रेशन क्या है होल्स का, बहुत ज्यादा है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है। तो ये नेचुरली पॉसिबल है क्या? नेचुरली पॉसिबल नहीं है, बिकॉज देखो यार जो नेचर है ना वो इक्विलिब्रियम में ऐसा विश्वास रखता है। मतलब सपोज एग्जांपल, अगर आप एक पानी का टंकी लो, ठीक है, उसमें इतना पानी भरा हुआ है, ठीक है, तो वो मस्त है, अकेला जब तक है तब तक मस्त है। जैसे ही आपने वहां पे एक खाली टंकी लगाया, ठीक है, और इन दोनों को कंबाइन किया, तो यहाँ से क्या होगा, पानी फ्लो होना चालू हो जाएगा, बिकॉज ये भरा हुआ और ये खाली है। सिमिलरली सेकंड एग्जांपल, आप रूम में अगर एक अगरबत्ती लगाओ, ठीक है, तो वहां से क्या होता है, फ्रेगनेंस निकलता है कुछ, तो वो फ्रेगनेंस क्या वहीं तक रहता है क्या सीमित, वो पूरे रूम में फैलता है, ठीक है। तो ये जो जहां भी कंसंट्रेशन हाई है वो क्या होगा, लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाने की कोशिश करेगा, वो चारों तरफ फैलाने की कोशिश करता है, यही नेचर है। तो ये भी क्या होगा, ये भी यहाँ पे होल्स इतने ज्यादा है, यहाँ पे होल्स बहुत कम है, तो ये क्या होगा, यहाँ से यहाँ जाने की कोशिश करेगा। सिमिलरली इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ आने की कोशिश करेगा, तो ये जो होल्स हैं वो इधर जाने की कोशिश करेंगे होल्स, और जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इससे डिनोट करता हूं, तो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इधर से इधर आने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, उनका डिफ्यूजन होगा, मतलब एक जगह से दूसरे जगह जाने की कोशिश करेंगे। तो अब क्या होगा, देखो अब होल्स हैं वो यहां से यहां जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स यहां से यहां आ रहे हैं, तो क्या होगा, तो सपोज देखो इलेक्ट्रॉन का डिफ्यूजन, ठीक है, तो सपोज मुझे इलेक्ट्रॉन का डिफ्यूजन करना है, तो अब यहाँ पे देखो, ये सेमीकंडक्टर का आपका लेटेस्ट स्ट्रक्चर आपको याद होगा अगर, तो पी टाइप है, पी टाइप में कैसा रहेगा, हम्म, यहीं पे इसके इस पैरेलल में ड्रॉ करता हूं, यहाँ पे एक एटम रहेगा, ठीक है, और उसके तीन इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे, ओके, और यहाँ पे एक होल रहेगा, सिंपल है। अब यहाँ पे एक एटम रहेगा और उसके एक दो तीन चार और ये पांचवा फ्री इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक है, तो उसको मैं येलो से डिनोट करता हूं। और रूम टेम्परेचर पे क्या होगा, ये बहुत ही एकदम कोवैलेंट जो आयनिक बॉन्ड से अटैच रहता है वीक, वो ऑलरेडी फ्री रहेगा, ठीक है, ये फ्री इलेक्ट्रॉन है। अब क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन जो है वो इधर आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, होल से कंबाइन कर जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिकॉम्बिनेशन, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ से यहाँ डिफ्यूज हो रहा है और ये होल के साथ कंबाइन कर जा रहा है। ये एक पॉसिबिलिटी है, ठीक है। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि सपोज यहाँ पे एटम है और इसके पास, और ये एक होल है, और यहाँ पे दूसरा जो एटम है उसके पास सेम, और ये इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब क्या बोल रहा हूं मैं, प्रीवियस केस में इलेक्ट्रॉन डिफ्यूज कर रहा था, अब मैं क्या कर रहा हूं, होल्स को डिफ्यूज करा रहा हूं इनसाइड में। तो होल्स कैसे डिफ्यूज होते हैं, होल्स डिफ्यूज होने के लिए अब ये जो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या होगा, कोवेलेंट बॉन्ड से अटैच होगा, थोड़ा स्ट्रॉन्गर बॉन्ड है, बट ये इलेक्ट्रॉन को क्या दिख रहा है कि यहाँ पे एक होल है, तो ये इलेक्ट्रॉन भी तो खुद को यहाँ जाने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स क्या होगा, कुछ केसेस में क्या होगा, ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन है ना ये चला जाएगा जल्दी से, ठीक है, जैसे ये केस में। लेकिन बहुत बार तो ऐसा भी होगा ना कि ये इलेक्ट्रॉन, ये भी तो बेचारा भूखा प्यासा है, तो ये और इसको देख रहा है कि एक होल है यहाँ पे, तो ये भी ये अपना क्या करेगा, कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक करेगा, ठीक है, और यहाँ से यहाँ जाने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ चला जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन आ गया, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, होल हो जाएगा। तो ये यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आ गया और यहाँ पे हो गया होल, तो अब यहाँ पे होल हो गया। अब ये जो होल है इसको, अब ये ये होल यहाँ पे आ गया, लेकिन यहाँ पे क्या है, एक फ्री इलेक्ट्रॉन है, तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ये इसको यहाँ पे आके ये रिकॉम्बाइन हो जाएगा, ठीक है। तो अगेन यहाँ भी क्या हो रहा है, रिकॉम्बिनेशन, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया, मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ और वो होल के साथ रिकम्बाइन हो गया। यहाँ पे मूवमेंट ऑफ होल हुआ और यहाँ इलेक्ट्रॉन के साथ कंबाइन हो गया, ठीक है। तो दोनों तरफ से क्या हो गया, रिकॉम्बिनेशन होगा। और रिकॉम्बिनेशन का क्या मतलब है कि इलेक्ट्रॉन होल पेयर गायब हो गए आपके, वो खत्म हो गए, डिमिनिश हो गए। मतलब जो, जो आपने यहाँ पे क्या है, ढेर सारे होल्स हैं, यहाँ पे ढेर सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, धीरे धीरे जैसे जैसे डिफ्यूज हो रहा है, इलेक्ट्रॉन होल पेयर्स गायब होते जा रहे हैं, रिकम्बाइन करते जा रहे हैं, ठीक है। तो जैसे ये रिकम्बाइन करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे चार्जेस प्रोड्यूस हो जाएंगे। तो सपोज ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आया है तो यहाँ पे कौन सा चार्ज होगा, यहाँ पे निगेटिव चार्जेस आना चालू हो जाएंगे। ये होल यहाँ पे आया है तो इसने एक होल रिसीव किया है तो यहाँ पे क्या होगा, पॉजिटिव चार्जेस आना चालू हो जाएंगे। तो अब देखो ये जंक्शन का क्या हाल होता है, यहाँ पे मैं बना देता हूं इस कलर में। तो यहाँ पे एक PN junction जो है और यहाँ पे ढेर सारे, सॉरी ये होल्स हैं, ठीक है, ये होल्स हैं और ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे धीरे धीरे जंक्शन के पास वाला एरिया देखो, जंक्शन के पास में इलेक्ट्रॉन होल पेयर सब खत्म हो रहे हैं रिकॉम्बिनेशन से। तो और यहाँ पे क्या हो रहा है, धीरे धीरे पॉजिटिव चार्जेस आना चालू हो जा रहे हैं, ठीक है। सॉरी यहाँ पे पॉजिटिव नहीं, यहाँ पे निगेटिव चार्जेस आना चालू हो जा रहे हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन रिसीव कर रहा है, जो भी इलेक्ट्रॉन लेता है वो क्या हो जाता है, निगेटिव चार्जेस आना चालू हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, पॉजिटिव चार्जेस आना चालू हो जाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे एट the junction क्या होगा, ये जो जंक्शन है वहां पे क्या हो गया, हमारा चार्ज प्रोड्यूस हो गया है, ठीक है। एक सेकेंड मैं येलो कलर ले लेता हूं। तो यहाँ पे क्या है, चार्ज प्रोड्यूस हो गया है। तो ये, ये जो जंक्शन का एरिया है यहाँ पे एक चार्ज प्रोड्यूस हो गया, इस साइड पॉजिटिव और इस साइड निगेटिव, और ये इलेक्ट तो चार्ज जहां भी आएगा वहां पे क्या आएगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड किधर से किधर होगा, पॉजिटिव टू निगेटिव। तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, मतलब जो जंक्शन है वहां पे क्या होगा, एक तो चार्ज होगा, ठीक है, मतलब कुछ रो होगा, rho is not equal to zero यहाँ पे जंक्शन में, बट चार्ज कैरियर्स जो है, चार्ज कैरियर्स वो क्या होंगे, जीरो होंगे। ये तो एकदम जस्ट उल्टा केस हो गया यार, कि जब हम सेमीकंडक्टर देख रहे थे normal N type P type या इंट्रिंसिक, वहां पे क्या है, चार्ज डेंसिटी जो था वो जीरो था, बट चार्ज कैरियर्स प्रेजेंट है। बट यहाँ PN junction पे क्या होता है, ये एट PN junction में बोल रहा हूं, एट PN junction, ठीक है, ये कहीं और मत समझना। तो एट PN junction क्या होगा, चार्जेस जीरो, चा, जो चार्ज है वो नॉन जीरो रहेगा, कुछ तो चार्ज यहाँ प्रेजेंट रहेगा और चार्ज कैरियर्स जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो ये इस तरह से हम समझ सकते हैं। अब, अब हम देखते हैं कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण क्या होता है। अब देखो यहाँ पे क्या है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड है जो धीरे धीरे प्रोड्यूस हो रहा है, अचानक से इतना नहीं बढ़, धीरे धीरे बढ़ता बढ़ेगा इलेक्ट्रिक फील्ड, धीरे धीरे बढ़ेगा। पहले थोड़े थोड़े चार्जेस डिफ्यूज होंगे, फिर और चार्जेस डिफ्यूज होंगे, तो धीरे धीरे यहाँ चार्जेस एक्यूमुलेट होंगे। तो ये क्या पूरे सेमीकंडक्टर में फैल जाएंगे क्या? नहीं, ये पूरे सेमीकंडक्टर में नहीं फैलेंगे। मतलब ये तो एग्जाम्पल मुझे इतना पसंद है ना कि क्या बताऊं, मतलब मैं कभी-कभी ऐसा ये हो जाता हूं, मतलब और स्टक हो जाता हूं ये देख के कि नेचर कितना सिमिलर है, हर जगह सिमिलर है। तो आप देखो कि ये एक PN junction है, ठीक है, और यहाँ पे कुछ पॉजिटिव पॉजिटिव है, ठीक है, और यहाँ पे कुछ निगेटिव निगेटिव है, ठीक है, और यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स हैं और यहाँ पे होल्स हैं, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड एक फोर्स एक्सर्ट करेगा। फोर्स क्या होता है, force is equal to Q into E. तो अब देखो ये, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रॉन पे कैसा फोर्स एक्सर्ट करेगा, देखो तो ऑन इलेक्ट्रॉन ये फोर्स क्या हो जाएगा, F is equal to minus E upon E. तो मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, तो फोर्स ऑन इलेक्ट्रॉन किस डायरेक्शन में होगा, ये हो जाएगा फोर्स ऑन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और ऑन होल्स, होल्स में क्या होता है, F is equal to E E, मतलब चार्ज सेम ही रहता है बट ये चेंज हो जाता है साइन, वो पॉजिटिव साइन होता है। तो, तो होल्स की तरफ फोर्स क्या लगेगा, इसी साइड में लगेगा। तो होल्स की तरफ फोर्स है ये एफ ऑन होल्स, ठीक है। तो अब इलेक्ट्रॉन किधर से किधर आना चाह रहे हैं, इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आना चाह रहे हैं, बट उस पर फोर्स कैसा लग रहा है, इस साइड लग रहा है। मतलब ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण जो फोर्स लग रहा है वो इलेक्ट्रॉन को डिफ्यूज होने से रोक रहा है। सिमिलरली ये जो होल्स इधर से इधर आना चाह रहे हैं वो भी क्या हो रहा है, रोके जा रहे हैं, because उस पर फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है। मतलब इसका डिफ्यूजन होना ही इसके फर्दर डिफ्यूजन में रुकावट पैदा कर रहा है। ये, ये ऐसे कम्बरसम वर्ड्स आपको याद आ रहे हैं, कैपेसिटर में भी हमने देखा था, सॉरी कैपेसिटर में हमने क्या देखा था कि इसका जो चार्ज होना ही इसके फर्दर चार्ज होने में रुकावट पैदा कर रहा है। तो कैपेसिटर चार्ज हो रहा था शुरू में, तो बहुत तेजी से चार्ज हो रहा था भाई, एकदम भूखा पेट, बट धीरे धीरे वो चार्ज होने लगा तो उसकी भूख मरती गई और धीरे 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 से चार्ज होने लगा और फिर फाइनली जाके रुक गया।
सिमिलरली अब देखो आइस वाटर एग्जांपल ले लो कि समुद्र में क्या होता है, पानी रहता है और पानी में फिर ठंड के मौसम में आइस जमने लगती है, ठीक है, बर्फ जमने लगती है। अब ये जो आइस जमती है वो फ्लोट करती है उस पे और वही एक प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है उसके फर्दर आइसिंग के लिए, ठीक है, मतलब उसका जमना ही उसके फर्दर जमने में रुकावट पैदा करता है। सिमिलरली यहाँ भी केस है, इसका डिफ्यूज होना ही इसके फर्दर डिफ्यूजन में रुकावट पैदा कर रहा है। तो जो एनालॉग वर्ल्ड है ना वो ऐसा ही है, मतलब जो electronics है या कोई भी नेचुरल वर्ल्ड है उसके एग्जाम्पल्स ऐसे ही रहते हैं कि मतलब आप कुछ भी ऐसा ना करते करते कर नहीं जाओगे। मतलब आप एक काम कर रहे हो ना तो बस इतना ध्यान रखना कि उसमें कहीं ना कहीं रुकावट आने ही वाली है, एक इक्विलिब्रियम आने वाला है, ठीक है। ये इक्विलिब्रियम बहुत बड़ा वर्ड है, ठीक है, ये हर जगह आपको देखने मिलेगा। मतलब आप डिफ्यूज हो रहे हो तो डिफ्यूज होते ही होते नहीं चले जाओगे, कुछ आपको रोकने वाला भी होगा जहां पे आप इक्विलिब्रियम स्टेट होगा। तो यही लॉ है नेचर का। तो ये समझ में आ गया। अब देखते हैं कि ये किस तरह से डिफ्यूज होगा और इसका विड्थ कितना होगा। तो यहाँ पे इसका कुछ इसका कुछ विड्थ होना चाहिए। अब इस रीजन को क्या बोलते हैं, अच्छा ये तो इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो मैं बताना ही भूल गया इन इक्विलिब्रियम के बातों में कि ये जो है ये रिकॉम्बिनेशन के कारण क्या होता है, रिकॉम्बिनेशन के कारण क्या होता है, जो चार्ज कैरियर्स हैं वो जीरो हो जाते हैं at the junction, charge carriers zero हो गए, ठीक है। तो इस ये जो जंक्शन रीजन को बोलते हैं उसको बोलते हैं डिप्लीशन रीजन। डिप्लीशन रीजन क्यों बोलते हैं, क्योंकि वहां पे it is depleted of charge carriers, वहां पे कोई चार्ज कैरियर्स प्रेजेंट ही नहीं है, तो इसलिए इस रीजन को हम डिप्लीशन रीजन बोलते हैं। अब इस डिप्लीशन रीजन के विड्थ कैसे होगी ये हम देखेंगे। एक्चुअली ये सब हम अगले लेक्चर में अच्छे से देखेंगे, बट यहाँ पे मैं जस्ट आपको इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ कि ये क्या होता है। अब सपोज करो कि यहाँ पे PN junction है और ये इतना तो हमारा डिप्लीशन विड्थ है। तो अब ये जो विड्थ है ना, ये जरूरी नहीं कि दोनों तरफ सेम हो, ये दोनों तरफ अलग-अलग भी हो सकती है, ठीक है। तो सपोज ये पी टाइप में कम है और एन टाइप में ज्यादा है, तो ये किस पे डिपेंड करेगी ये विड्थ जो है। तो सपोज ये x1 है और ये x2 है, तो यहाँ पे जनरली हम जीरो मानते हैं और यहाँ से माइनस एक्स वन और यहाँ से प्लस एक्स टू, ठीक है। तो ये, ये हमको नेक्स्ट लेक्चर में काफी काम आने वाला है, तो मैं थोड़ा इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ आपको। तो अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कुछ डोपिंग कंसंट्रेशन होगी Na और यहाँ पे कुछ डोपिंग कंसंट्रेशन होगी एनडी। तो अब ये क्या है, जैसे जैसे आप डोपिंग कंसंट्रेशन बढ़ाते हो ना, तो वहां पे क्या होता है, ये जो विड्थ है डिप्लीशन विड्थ इस रीजन में वो कम होती है, और डोपिंग कंसंट्रेशन अगर कम रहेगा तो डिप्लीशन विड्थ ज्यादा रहेगी। तो इस केस में क्या है, Na is greater than ND, ठीक है। तो यहां से क्या हो जाएगा, x1 is less than x2, mod of x1 is less than mod of x2। तो ये कहां से आया, बस आपने बता दिया। अरे सिंपल है ना, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या थे पहले, होल्स थे, ठीक है, और यहाँ पे क्या थे पहले, इलेक्ट्रॉन्स थे। अब क्या हो गया, दोनों करियर फ्री हो गए, मतलब यहाँ पे निगेटिव आयंस आ गए, यहाँ पे पॉजिटिव आयंस आ गए, ठीक है। अब ये जो रिकॉम्बिनेशन होगा, हर एक होल के लिए एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। ऐसा थोड़ी है एक होल दो इलेक्ट्रॉन के साथ कंबाइन कर जाएगा, है ना, हर एक होल एक ही इलेक्ट्रॉन के साथ कंबाइन करेगा। तो जितने नंबर ऑफ होल्स यहाँ पे थे उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे होने चाहिए। अब सपोज मैंने इसकी डोपिंग कंसंट्रेशन बढ़ा दी, मतलब कम लेंथ में ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ज्यादा होल्स होंगे यहाँ, और यहाँ पे उतने ही इलेक्ट्रॉन्स को, मतलब यहाँ डेंसिटी आपका कम है ना, क्योंकि ये करियर, ये डिफ्यूजन डेंसिटी है, डिफ्यूजन बोल रहा हूँ, डोपिंग कंसंट्रेशन है, सॉरी। तो यहाँ पे अगर डोपिंग कंसंट्रेशन ज्यादा है तो यहाँ कम एरिया में ही ज्यादा होल्स प्रेजेंट होंगे, और यहाँ पे डोपिंग कंसंट्रेशन कम है तो यहाँ पे ज्यादा एरिया लगेगा उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होने के लिए। तो जैसे जैसे आप डोपिंग कंसंट्रेशन कम करोगे, डिप्लीशन विड्थ उसकी तरफ मुड़ती चली जाएगी, क्योंकि यहाँ पे कम एरिया में ही ज्यादा होल्स रहेंगे। तो इस तरह से ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूं, rho one X one is equal to rho two X two, ठीक है। रो क्या है, यहाँ का चार्ज है, ठीक है। तो ये यहाँ पे रो वन, इसको मैं दूसरे पेन से ले लेता हूँ, नहीं तो बहुत ही गजगज हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, रो वन और यहाँ पे रो टू, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, रो जीरो है, यहाँ पे भी रो जीरो है, ये ध्यान रखना, यहाँ पे कोई चार्जेस नहीं है, यहाँ पे चार्जेस हैं रो वन। रो वन क्या है, मतलब आप समझ लो ये डेंसिटी, वॉल्यूम डेंसिटी है। रो क्या है, charge, volume charge density, charge per unit volume, ठीक है। तो अब यहाँ पे रो वन क्या होगा, rho one X one is equal to rho two X two, मतलब ये हम क्या कर रहे हैं, कुछ नंबर ऑफ, मतलब चार्ज डेंसिटी की बात कर रहे हैं। यहाँ पे क्या हो गया, ये ये कुछ सरफेस चार्ज डेंसिटी की बात कर रहे हैं, तो सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होगा, दोनों में सेम होना चाहिए। अब सरफेस चार्ज डेंसिटी कहां से आया, ये थ्री डी में है भाई, ये थ्री डी में है, तो ये जो पूरा है ना, ये पूरा ऐसे थ्री डी में है, ठीक है, ये ऐसा है, ठीक है। ये आपका जो जंक्शन है ना, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक है, और इवन आपने जो डिप्लीशन विड्थ जो बनाई है ना, वो भी पूरा यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है। तो आप सिर्फ एक एक्सिस पे देख रहे हो, तो आपने क्या किया, ये एक्सिस पे देखा, तो ये एक्सिस से अगर आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो भी आपके पास ये पूरा तो सरफेस बचा ना, ये पूरा, ये ये साइड, तो ये पूरा सरफेस जो है उसका, उस पे जो सरफेस चार्ज डेंसिटी होगा वो दोनों में सेम होना चाहिए, ठीक है। तो डिप्लीशन विड्थ एक, एक साइड में, सपोज ये एक्स एक्सिस में इधर उधर हो रही है, बट जो पूरा सरफेस है उस पे भी चार्ज डेंसिटी होगी ना, तो इसलिए ये सरफेस चार्ज डेंसिटी दोनों साइड का सेम होना चाहिए। तो इसलिए ये इक्विलिब्रियम कंडीशन में ये आता है हमारे पास अक्रॉस द जंक्शन। अब इस यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण क्या होता है, एक फोर्स जनरेट होता है जो कि हमने देखा। अब इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण फोर्स तो जनरेट होता ही है, बट एक और चीज जनरेट होती है जो कि होती है पोटेंशियल, ठीक है। तो पोटेंशियल क्या होता है, V is equal to minus E D X, ठीक है। तो ये जो पोटेंशियल जनरेट होता है उसी को हम बोलते हैं पोटेंशियल बैरियर, ठीक है। तो पोटेंशियल बैरियर क्या है, वो बैरियर क्यों बोलते हैं, ये जो यहाँ पे कुछ वोल्टेज जनरेट हुआ, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण, तो ये क्या कर रहा है, बैरियर पैदा कर रहा है, मतलब ये इस होल्स को फर्दर डिफ्यूज और इलेक्ट्रॉन्स को फर्दर डिफ्यूज होने में रोक रहा है, तो इसलिए इसको पोटेंशियल बैरियर बोल रहे हैं। अब हम देखते हैं कि अरे यहाँ पे तो पोटेंशियल है, ठीक है, अब यहाँ पे हमारे पास पोटेंशियल है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे पोटेंशियल है तो यहाँ पे लीड्स है हमारे पास, ठीक है, और यहाँ पे कुछ, यहाँ पे हम एक बल्ब लगा देते हैं, ठीक है, ये बल्ब लगा दिया, ठीक है, तो ये ग्लो होना चाहिए, ठीक है, मस्त ग्लो होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कुछ पोटेंशियल बैरियर है। बोले ये तो सर बहुत कम होगा ना, ठीक है यार, कम वाट वाला बल्ब लगा देते हैं, मतलब जितना तुमको चाहिए कम से कम सोच सकते हो ना उतना वाट वाला, कि इसको थोड़ा सा भी पोटेंशियल मिले तो ये जल जाएगा, तो ये जलना चाहिए कि नहीं, तो ये सोचो आप और मुझे कमेंट में बताओ कि ये बल्ब जलना चाहिए कि नहीं। यहाँ तो एक पोटेंशियल दिख रहा है, मतलब ये एज ए बैटरी हम ऑपरेट कर सकते हैं। तो सोचो इसके बारे में और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखो कि ये बल्ब जलना चाहिए कि नहीं, और थोड़ा सा और देखो इसके बारे में। बाकी नेक्स्ट वीडियो में तो मैं आने ही वाला हूँ इसको बताने के लिए, और भी हम ये पोटेंशियल बैरियर क्या है, ये जो विड्थ है ये एक्चुअली विड्थ कितना होता है एग्जैक्टली, ये सब डेरिवेशंस हम करने वाले हैं, थोड़ा मैथ्स देखने वाले हैं इसका भी। तो मैं, क्योंकि मैं तो भैया ये वर्तुल शर्मा का चैनल है तो सब डिटेल में ही बताऊंगा, कुछ भी ऐसा स्किप नहीं करने वाला हूँ। तो आराम से इसके बारे में सोचिए, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और मेरे वीडियोस अगर अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Take care, good bye, hello.